Subscribe to our YouTube channel and press the bell icon to get the latest updates.
Lakhimpurkhiri कांड पर सुप्रीम कोर्ट में आज सुनवाई हुई है और इसमें यूपी सरकार को जमकर फटकार भी लगाई गई है। कोर्ट ने कहा है कि यूपी सरकार द्वारा अब तक की गई कार्रवाई से वो संतुष्ट नहीं है। कोर्ट ने इस पर भी नाराजगी जताई कि अब तक मुख्य आरोपी आशीष मिश्रा की गिरफ्तारी क्यों नहीं हुई है। अब कोर्ट मामले की अगली सुनवाई दशहरे के छुट्टियों के बाद यानी कि 20 अक्टूबर को करने वाला है। कोर्ट में यूपी सरकार की तरफ से सीनियर वकील हरीश साल्वे पेश हुए थे। उन्होंने मृतक किसानों की पोस्टमार्टम रिपोर्ट का हवाला देते हुए कहा कि मौत गोलियां लगने से नहीं हुई है। इस पर चीफ जस्टिस ने कहा कि मौत गोलियां लगने की वजह से हुई या किसी और की वजह से हुई, लेकिन मामला हत्या का तो है। सुप्रीम कोर्ट को हरीश साल्वे ने कहा कि अभियुक्त आशीष मिश्रा को नोटिस भेजा गया है, वो आज आने वाला था लेकिन उसने कल सुबह तक का टाइम मांगा है। उसने, हमने उसे कल सुबह शनिवार ग्यारह बजे तक की मोहलत दी है। सीजेआई ने पूछा कि जिम्मेदार सरकार और प्रशासन इतने गंभीर आरोप पर अलग बर्ताव क्यों कर रहा है। कोर्ट ने कहा कि मामला जब तीन सौ दो का है तो फिर बाकी मामलों की तरह गिरफ्तारी क्यों नहीं हुई है। चीफ जस्टिस ने पीठ की ओर से जारी आदेश में कहा कि कोर्ट सरकार की कार्रवाई से संतुष्ट नहीं है। कोर्ट ने कहा कि डीजीपी से कि जाए घटनाक्रम के सबूत नष्ट ना हो, इससे ख्याल रखा जाए। कोर्ट ने यूपी सरकार से यह भी पूछा कि कौन सी एजेंसी जांच करेगी, यानी किसी और एजेंसी को जांच देने का भी संकेत दिया है। कोर्ट में यूपी सरकार ने स्टेटस रिपोर्ट की दाखिल की, इसमें पोस्टमार्टम रिपोर्ट का जिक्र किया गया। यह भी बताया गया कि घटनास्थल से दो खाली कारतूस मिले हैं। इसके अलावा एसआईटी के गठन की बात की गई है। कोर्ट ने इस पर भी फटकार लगाई कि एसआईटी में सिर्फ स्थानीय पुलिस अधिकारियों को रखा गया है। गृह केंद्रीय गृह मंत्री अजय मिश्रा के घर पर दूसरा नोटिस लगाया गया है। आज सुबह दस बजे तक उनके बेटे आशीष मिश्रा को क्राइम ब्रांच दफ्तर पहुंचना था, लेकिन वो नहीं पहुंचा। आशीष मिश्रा को नहीं पहुंचने पर लखीमपुर पुलिस ने दूसरा नोटिस लगाया है। तो आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि किस तरीके से योगी सरकार अपने मंत्री को बेटे को बचाने के लिए इतने नीचे गिर चुकी है कि वो, अ, जो कोर्ट है उसके भी मामलों को वो नहीं मान पा रही है। खैर, इस पर आपकी क्या राय है कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। न्यूज़ रूम से NewsLIVE की रिपोर्ट।
Subscribe to our YouTube channel and press the bell icon to get the latest updates.